Hello students, this is me Zainab Hassan in online English lectures और आज का हमारा टॉपिक है prepositions of time. Okay students, prepositions of time जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हो आपको बहुत सी नज़र आ रही हैं और आप में से बहुत से शायद घबरा भी गए हों कि इतनी ज़्यादा prepositions of time. Okay, so basically हम इस prepositionsoftime को एक्सप्लेन करने से पहले रिफ़्रेश कर लेते हैं अपने प्रीवियस टॉपिक्स को। ओके, हमने देखा था prepositions क्या होती हैं, या हमने देखा था prepositions क्या होती हैं। Prepositions बेसिकली एक वर्ड है जो जो किसी नाउन और प्रोनाउन की पोजीशन के बारे में हमें बताता है। ओके, सो अब अब किसी की पोजीशन के बारे में बताता है, यानी कि अगर हम देखा जाए जो prepositions होती हैं ना, बेसिकली सेंटेंसेस में जो उनका यूज़ होता है डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में होता है। ओके, जो prepositions प्लेस के बारे में बताती हैं, जगह के बारे में, लोकेशन के बारे में बताती हैं, तो उनको हम प्रेपोजिशन ऑफ प्लेस कहते हैं। और जो आज हमने पढ़ना है वो prepositionsoftime, और जो हमें वक्त के बारे में बताएंगी, ठीक है, आज हम ये preposition डिस्कस करेंगे। और वो preposition जो डायरेक्शन के बारे में बताती है उसको हम preposition of movement कहते हैं। ओके, आज हम सेकंड preposition स्टार्ट कर रहे हैं। ओके, prepositionsoftime में बेसिकली स्टूडेंट्स बहुत सी prepositions हैं, जैसे कि आप देख सकते हो अगो है, since, at, in, on, for, before, to, till, until, past, to, till, until और बाय। बहुत से prepositions हैं और ये बेसिकली जो prepositions होती हैं डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में यूज़ होती हैं। यही जो इनमें से अगर मैं इन, एट है, इन है, ऑन है, इसी तरह बिफोर है, ये prepositions of places भी तो है ना, ठीक है। एट द डोर तो लोकेशन के बारे में बता रहा है तो प्रीपोजिशन ऑफ प्लेस बन गया। In the house, in the car, in the bedroom, in the classroom, तो यहाँ पर क्या है, हमें एक जगह के बारे में पता चल रहा है तो लोकेशन के बारे में पता चल रहा है, तो ये प्रीपोजिशन ऑफ प्लेस हो जाएगी। ओके, ऑन, जैसे on the table, okay, on the surface, on the bed, okay, and so on. इस तरह अगर हमें लोकेशन के बारे में ये बताएगी तो क्या होगा, इसका फंक्शन चेंज हो जाएगा। इसी तरह बिफोर है, जैसे मैं कह सकती हूँ before the house, near the house, ठीक है, and so and so forth. आज हम किसको डिस्कस कर रहे हैं, आज हम prepositionsoftime को डिस्कस कर रहे हैं। ओके, सो स्टूडेंट्स जब हम टाइम की बात करते हैं, हम थोड़ा सा एग्जांपल ले लेते हैं। ओके, चलें यहीं इसी स्लाइड पे डिस्कस कर लेती हूँ। ओके स्टूडेंट्स, जब हम टाइम की बात करते हैं तो हम दो जगहों से वक्त देखते हैं। एक हम वक्त देखते हैं कैलेंडर से एज्यूम करें कि ये कैलेंडर है, ठीक है, और एक हम वक्त देखते हैं क्लॉक से, ऐसा ही है ना, वक्त दो तरीकों से हम देखते हैं। अच्छा, जो वक्त हम घड़ी में देखते हैं उसमें क्या हमें बताता है, उसमें हमें आवर्स का पता चलता है कि कितने घंटे हो गए, कितने मिनट्स हो गए, ऐसा ही है। इसके अलावा हमें सेकंड्स का पता चलता है, ठीक है, घड़ी में जो हम वक्त देखते हैं, ठीक है। अब जो हम कैलेंडर में टाइम देखते हैं तो हमें ईयर्स का पता चलता है, ठीक है, हम ईयर्स को देखते हैं, हम मंथ्स को देखते हैं, ठीक है, कौन सा महीना है, कौन सा साल है, ठीक है, हम डेज, कौन सा दिन है, हम डेज को देखते हैं। इसी तरह हम डेट्स को देखते हैं कि आज क्या तारीख है, सही। कैलेंडर और जो क्लॉक है ये हमें वक्त के बारे में बताती है, ओके, ऐसा ही है। सो, जब स्टूडेंट्स ये बात याद रखने वाली, ये एक ट्रिक है, ये एक हैक है जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, वो ये जब हम क्लॉक में देखते हैं आवर्स हैं, मिनट्स हैं और सेकंड्स की बात होती है, तो हम कौन सा प्रेपोजिशन हम एट लगाते हैं, ठीक है, हमने एट लगा देना है उस वक्त। मैं आपको एग्जांपल से आगे मेंशन करूंगी, ओके। जब हम ईयर्स की बात करते हैं, हम मंथ्स की बात करते हैं, ठीक है, मंथ्स और ईयर्स की हम बात करते हैं, ओके। वेट, मैं ज़रा हाईलाइटर का कलर चेंज कर लेती हूँ, ओके। जब हम ईयर्स की बात करते हैं, हम मंथ्स की बात करते हैं, तो हम क्या करते हैं, हम इन यूज़ करते हैं, ओके। इसी तरह जब हम डेज की बात करते हैं और डेट्स की बात करते हैं, हम किसका यूजेज करेंगे, ऑन का यूजेज करेंगे। सो, अभी तो हमने ये जो तीन वाले हैं ना, तीन इन, ऑन और एट prepositionsoftimewhatisaprepositionoftime, उनको तो हमने देख लिया है, ओके। जो आपको बाकी अभी जो आपको पिक्चर में नजर आ रहे हैं हम उनको भी डिस्कस करेंगे, ओके, जस्ट वेट करें। अभी इन, ऑन एंड एट को हम डिस्कस करेंगे। इन में हमने कहा जब हम ईयर्स की बात करते हैं, जैसे मैंने कहा इन 1947, ओके, मैं मंथ्स की बात करूंगी, मैं कहूंगी इन जून। मैं सीजन्स की बात करूंगी, मैं कहूंगी इन समर। ऐसा ही है इन ऑटम, इन स्प्रिंग, मैंने इन की बात की। इसी तरह जब मैं डेज की बात करूंगी, जैसे ऑन वेंसडे, ऑन थर्सडे, ऐसा ही है on twenty first October, okay, on December and something, dates की बात की, ओके, ऑन ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर और ट्वेंटी फर्स्ट अक्टूबर, जो भी डेट्स हैं वहाँ पे मैं ऑन यूज़ करती हूँ, ठीक है, ओके। एट मैं कहाँ पे कहती हूँ, आवर्स की बात करें एट सेवन ओ क्लॉक, ठीक है, and so and so forth, इस तरह हम एट का यूजेज करते हैं। अभी जस्ट हम इन, ऑन और एट को क्लेरिफाई करते हैं और फिर हम आगे आते हैं। ओके स्टूडेंट्स, अभी जैसे कि बताया एट हम कब यूज़ करते हैं, जब हमें प्रिसाइज टाइम के बारे में पता होता है, ठीक है। प्रिसाइज टाइम जैसे कि एट थ्री ओ क्लॉक, एट ten thirty A M, at noon, ये हमें प्रिसाइज टाइम है। जैसे कि आप प्रेपोजिशन ऑफ, Place को पढ़ते हो तो एग्जैक्ट टाइम की जब बात होती है हम एट का यूज़ करते हैं। इसी तरह जब हम एग्जैक्ट और प्रिसाइज टाइम की बात करते हैं तो हम प्रेपोजिशन ऑफ टाइम में एट को ही यूज़ करते हैं। Okay, at dinner time, at bed time, at sunrise, at sunset. Okay okay, जब हम मंथ्स की बात करते हैं, ईयर्स की बात करते हैं, सेंचुरीज की बात करते हैं, लॉन्ग पीरियड्स की बात करते हैं, हम इनका यूजेज करते हैं। ओके, जैसे कि इन मे है, in summer, in the summer भी होता है, in 1990, in 1990s, in the next century, in the ice age, in the past और इन द फ्यूचर, हम यहाँ पर इनको यूज करते हैं। इसी तरह स्टूडेंट्स जब हम ऑन की पे आते हैं, ऑन हम डेट्स के लिए और डेज के लिए इसको रख लेते हैं। On Sunday, on Tuesday, on six March, dates on twenty fifth December, on Christmas और, और on Eid, okay, on Independence Day, on birthday and on New Year's Eve. So अभी तक हमने क्या सीखा है? अभी हमने प्रेपोजिशन ऑफ टाइम, अभी हमने preposition of time at, in और ऑन को देखा है। एट कब हम यूज करते हैं? जब हमने प्रिसाइज टाइम की बात करनी होती है, जैसे हम घड़ी में टाइम देखते हैं, आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स, प्रिसाइज टाइम, ओके, हम एट को यूज करते हैं। सेकंड हमने यूजेज देखा इन को। हम जब मंथ्स की बात करते हैं, ठीक है, on October, on January, on February and so on so forth. Years की बात जब करते हैं इन नाइनटीन, ओ सॉरी मैंने ऑन कह दिया तभी, जैसे हम मंथ्स में कहते हैं ऑन नहीं in, sorry, in January, in May, in June, July, in हम यूज करें, इन दिसंबर, ओके, हम इन यूज करेंगे। इसी तरह जब हम ईयर्स, जैसे कि इन 1990, मैं चले मैं एक आपको एग्जांपल देती हूँ, Pakistan got the independence in 1947, मैं इन 1947 करूंगी, ओके। जैसे कि इन मैं एक और चले एग्जांपल ले लेती हूँ, my exam is in the June, okay, in the June, okay, and so on for years, months, centuries and long periods in हम यूज करते हैं, ओके, ये बात याद रखनी है। ऑन डेज और डेट्स के लिए हमने क्या करना होता है, हम ऑन यूज करते हैं, ओके। जैसे कि ऑन इंडिपेंडेंस डे एक स्पेशल डे है ना, ऑन my birthday मेरा खास दिन है, on New Year's Eve, okay, इस तरह हम ऑन का यूजेज करते हैं। Okay, look at some examples now. Well, I have a meeting at, यहाँ पर हमने यूज किया है एट नाइन ए एम क्योंकि एग्जैक्ट टाइम है, okay. The shop closes at midnight, आधी रात के वक्त दुकान बंद हो जाती है, प्रिसाइज टाइम, ऐसा ही है। Jane went home at lunch time, यानी कि जैन लंच के वक्त घर चली गई, एट लगाया, प्रिसाइज टाइम, ओके। अब यहाँ पर मंथ्स की बात आ गई ना। In England it often snows in December, यानी कि इंग्लैंड में दिसंबर में ऑफन अक्सर औकात वो बर, बर्फ पड़ती है। Okay, do you think will go to Jupiter in the future? Okay, long term की बात हो गई, ऐसा ही है, तो हमने in the future. There should be a lot of progress in the next century, long period of time की बात कर रहे हैं हम। Okay, in the in the next century पे आएगा। Okay, do you work on Mondays? On Mondays ये हो गया मंथ, मंडे डे है। ओके, हम यहाँ पर ऑन यूज करेंगे। ऑन ट्वेंटी नवंबर, यानी ओके ऑन ट्वेंटी नवंबर, तो ये भी क्या है, डेट होगी। इसी तरह where will you be on New Year's Day, ये भी एक स्पेशल डे है, तो यहाँ पर भी हमने ऑन यूज किया है। इसी तरह हम मजीद एग्जांपल्स देख लेते हैं। Notice the use of the prepositions of time at in the following standard expressions. Okay students, at night ही होता है, जैसे कि the star shine at night, at the weekend, I don't usually work at the weekend. Some people कहते हैं, कुछ लोग ये भी कहते हैं on the weekend and on Christmas, लेकिन at the weekend and at Christmas चलता है। Okay, at Christmas I stay with my family at Christmas. Okay, तो यहाँ पर ऑन ईद, ऑन क्रिसमस तो हम नहीं लगाएंगे ना, एट यहाँ पर ज्यादा सूटेबल है। Okay, at the same time, okay, we finish the test at the same time, ये एक एक्सप्रेशन है एट the same time, तो यहाँ पर एट ही लगेगा। Okay, at present, he is not at present, try later, वो अभी घर मौजूद नहीं है, बाद में आइएगा। ओके, तो यहाँ पर हमने एट का यूजेज देख लिया। अब हम इन एंड ऑन का कॉमन एक्सप्रेशंस में यूजेज देख लेते हैं, जैसे कि इन द मॉर्निंग है, in the mornings, in the afternoon, in the evening. Okay, तो यहाँ पर याद रखिएगा। ऑन ट्यूसडे मॉर्निंग, यहाँ पर अब हमने क्या कर लिया, दिन आ गया ना। On Saturday mornings, on Sunday afternoons. अगर संडे नहीं लगाया तो मैं इन इन द आफ्टरनून कर दूंगी। ओके, लेकिन यहाँ पे मैंने दिन को कर दिया ना, ऐड कर दिया, तो ऑन डे आ गया ना बीच में, तो ऑन संडे, ऑन मंडे, इस तरह and so and so forth. Okay students, अब हम यहाँ तक तो हमें समझ में आ गया, ऑन, इन और एट का यूजेज हमें समझ में आ गया। अब हम दोबारा चलते हैं। ओके ओके, हम सबसे पहले ऑन का यूजेज देख लेते हैं। I am sorry, okay, हम सबसे पहले ऑन का यूजेज देख लेते हैं। ऑन का हमने कहा डेज ऑफ द वीक के साथ हम ऑन यूज करते हैं, ऐसा ही है। इन हमने कहा इन हम यूज करते हैं मंथ्स के साथ, सीजन्स के साथ एंड ईयर्स के साथ। ओके, हमने इन यूज़ किया। एट हम कहाँ यूज़ करते हैं? एट हमने यूज़ किया जैसे कि एट नाइट है, एट वीकेंड है, और एग्जैक्ट टाइम के लिए जब हम यूज़ करते हैं आवर्स, मिनट्स और सेकंड्स में हम एट यूज़ करते हैं। इसी तरह हम यूज़ करते हैं फॉर, यहाँ पर फॉर है। फॉर हम किसके लिए यूज़ करते हैं? जब हमने इंडिकेट करना हो the period of time from past to now. Okay, जैसे कि हम कहते हैं like, uh, for five years, okay, for two years, okay. इसी तरह हम यूज़ करते हैं अगो। अगो कब हम यूज़ करते हैं? जब हमने इंडिकेट करना होता है, uh, exact time in the past. Okay, जैसे कि, um, like five years ago, two years ago, six years ago. Okay, इसी तरह हम यूज़ करते हैं सिंस। ओके, सिंस हम यूज़ करते हैं exact time in the past to now, यानी कि सिंस 2001, सिंस 1980। ओके, अब हम यूज़ करते हैं बिफोर। बिफोर हम यूज़ करते हैं before a particular time. Okay, particular time means before May और before the course, before 2004। Okay, इसी तरह हम यूज़ करते हैं बाय का। बाय का यूज़ हम जो करते हैं पर्टिकुलर टाइम के लिए, जैसे कि I will do this by eight o'clock. Okay, I will be back by six o'clock. Okay, up to a certain time. Okay, एक बाय को हम यूज़ करते हैं जब हमने इंडिकेट करना हो समवन, जब हम किसी की श-, अ, स-, किसी को इंडिकेट करना चाहते हैं who done something, like a novel by Henry, this lecture by me, तो हम यहाँ पर भी बाय का इस्तेमाल करते हैं। ओके, अब हम टू और अनटिल को जिस, अ, टू और टिल को पहले डिस्कस कर लेते हैं। Okay, to define the end of the time from, because, um, nine to five अगर मैं कहूँ तो यहाँ पर मैंने फाइव का यूज़ किया, जैसे नाइन टिल फाइव भी होता है, ठीक है, यहाँ पर हम फाइव का यूज़ करते हैं एंड ऑफ the time को शो करने के लिए। ओके, इसी तरह हम यूज़ करते हैं टिल और अनटिल को। ओके, टिल और अनटिल का यूजेज क्या होता है, जैसे कि, आ, इसको हम यूज़ करते हैं before a particular time, like, I will be waiting, I will be waiting till Friday और until the end of the end of time, until the end of time. Okay, तो हम टू को यूज़ करते हैं जब हमने वक्त को बताना हो, जैसे कभी मैंने बताया nine to five, ten to six. Okay, past, जब हमने प-, टे-, पा-, टाइम की बात बतानी होती टेन पास्ट सिक्स, यानी कि छः बज के दस मिनट हो गए हैं। So students, these are all, uh, prepositions of time. Hope so आपको समझ आ गई होगी। नेक्स्ट लेक्चर के तक मुझे इजाज़त दें। चलें ठीक है, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय। अगर और भी कोई कन्फ्यूजन है स्टूडेंट्स, प्लीज़ यूट्यूब पे मज़ीद लेक्चर्स हैं वो देखें और अपने इन कन्फ्यूजन्स को दूर करें।